जय हिंद दोस्तों।
स्वागत है आप सभी का offline form official YouTube channel के एक नए वीडियो में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं आप सभी के लिए ASC centre south and north ATC Bangalore की तरफ से जो वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया गया था उसकी एग्ज़ाम डेट आपकी जारी कर दी गई है कि आपकी एग्ज़ाम डेट क्या रहने वाली है तथा आपके कुछ पोस्ट के एडमिट कार्ड भी जारी कर दिए गए हैं। तो फ्रेंड्स, अभी आपके मन में बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे होंगे, डाउट निकल के आ रहे होंगे कि भाई एग्ज़ाम डेट क्या रहने वाली है, इसके एडमिट कार्ड कैसे आ रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आपको बताना चाहूँगा इसके ऑनलाइन एडमिट कार्ड आ रहे हैं, ऑनलाइन कैसे एडमिट कार्ड आ रहे हैं ये भी मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ। आपके कितने परसेंटेज बेस पर यहाँ पर क्या आपके एडमिट कार्ड आ रहे हैं, यदि परसेंटेज बेस पर आ रहे हैं तो आपके कितने परसेंट यहाँ पर होने चाहिए जिससे आपका एडमिट कार्ड भी आ सके। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं, तो वीडियो को आपको कंप्लीट ज़रूर देखना है। यदि आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया और आगे अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना। अब चलिए फ्रेंड्स, इसकी डिटेल में जानकारी जान लेते हैं।
देखिए
फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कि अभी आपकी किस पोस्ट का यहाँ पर जो आपका एडमिट कार्ड है वो जारी किया गया तथा आपकी एग्जाम डेट क्या रहने वाली है, आपने किस पोस्ट के लिए अपने एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई किया था वो आपको कमेंट करके ज़रूर बताना है, जिससे हम आने वाले कंपटीशन का पता लग जा चुके हैं कि आपकी किस पोस्ट में यहाँ पर कितना कंपटीशन रहने वाला है। तो आपको सबसे पहले कमेंट करके ज़रूर बता देना होगा फ्रेंड्स कि आपने किस पोस्ट के लिए यहाँ पर आवेदन किया था। अब चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले जानेंगे कि आपके यहाँ पर किस पोस्ट के यहाँ पर एडमिट कार्ड जारी किए गए हैं, उसके बाद आपके एग्जाम पैटर्न, एग्जाम सिलेबस, आपके किस प्रकार एडमिट कार्ड आ रहे हैं, जो भी आपके डाउट हैं सभी डाउट आज की इस वीडियो में आपके क्लियर करने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा जो अभी आपके यहाँ पर एडमिट कार्ड जारी किए गए एमटीएस माली एंड गार्डनर की पोस्ट के आप सभी के यहाँ पर एडमिट कार्ड जारी किए गए थे। फ्रेंड्स, इस पोस्ट की केवल एक यहाँ पर वैकेंसी थी, तो आपकी एक वैकेंसी थी, इसके ये जो एडमिट कार्ड है वो जारी किए गए हैं। देखिए फ्रेंड्स, अभी बात करेंगे आपके एमटीएस माली एंड गार्डनर की जो आपकी वैकेंसी थी, आप सभी ने यूट्यूब पर और भी बहुत सारी वीडियो देख ली होंगी, तो मैं आपका टाइम बर्बाद नहीं करना चाहता हूं आपको एडमिट कार्ड के दिखा के, बट मैं आपको बताना देना चाहता हूं जो आपका एमटीएस माली एंड गार्डनर का आपका एक सितंबर 2022 का आपका यहाँ पर एग्जाम है। आपका एक दिन में एग्जाम यहाँ पर कंडक्ट नहीं कराया जाएगा। कई भाई का मेरे पास एडमिट कार्ड भी आया, उनका दो सितंबर का भी एग्जाम है, तो आप यह समझ सकते हो कि आपके फर्स्ट वीक ऑफ यहाँ पर सितंबर में आपके एग्जाम कंडक्ट कराए जाने। देखिए फ्रेंड्स, आपने यहाँ पर किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई किया था, मैं आपको यही नहीं कह रहा हूँ कि आपने एमटीएस के लिए अप्लाई किया हो, बार बार चौकीदार है, आपने किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई किया था, यहाँ पर आपको ये मैं आपको बता रहा हूँ कि आपके यहाँ पर सभी के सितंबर लास्ट वीक और सितंबर तक आपके जो सभी के जो एग्जाम है वो कंडक्ट करा लिए जाएंगे। फ्रेंड्स, बात कर लेता हूँ आपके एडमिट कार्ड को लेकर, तो आपके एडमिट कार्ड कैसे आ रहे हैं फ्रेंड्स आप सभी जानते होंगे।
कि इसके जो फॉर्म को अप्लाई करने की लास्ट डेट थी वो पंद्रह जुलाई थी। तो अभी आपके फॉर्म को लास्ट डेट को ख़त्म हुए केवल अभी पंद्रह दिन ही हुए हैं और आपके एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसा बाई पोस्ट तो संभव नहीं है। तो फ्रेंड्स, मैं आप सभी को बताना चाहूँगा आपके जो भी आपने वहाँ पर अपनी ईमेल आईडी मेंशन की थी, उसी जीमेल उसी ईमेल आईडी पर आपके यहाँ पर जो एडमिट कार्ड है, आपके आपके जो आपकी ईमेल आईडी है उसको आपको रिफ्रेश करते हुए चेक करते आपको चेक कर लेना होगा जाकर उस पर आपका एडमिट कार्ड अभी आया है या नहीं आया है। फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूँगा यदि आपका एडमिट कार्ड नहीं आया तो आपको टेंशन कोई लेने की ज़रूरत नहीं है। आपके लास्ट वीक ऑफ सितंबर, आपके लास्ट वीक ऑफ अगस्त तक आपके यहाँ पर जो एडमिट कार्ड है वो आपके आने वाले हैं और लास्ट वीक ऑफ सितंबर तक आपका एग्जाम भी कंडक्ट करा लिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, अभी आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि यदि आपका एडमिट कार्ड नहीं भी आया तो आप एडमिट कार्ड की टेंशन छोड़ दें, आपका एडमिट कार्ड जल्दी आ जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, अब जैसे आपकी किसी अदर पोस्ट का भी एडमिट कार्ड आता है तो मैं आपको ज़रूर यहाँ पर आपको बता दूंगा आपको क्या करना है। मैंने आप सभी के लिए एक स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप बनाया हुआ है, तो आपको इस व्हाट्सएप ग्रुप से ज़रूर जुड़ जाना है। वीडियो के कमेंट बॉक्स में आपको उसका लिंक प्रोवाइड करा दिया गया है। अब चलिए फ्रेंड्स, अब आपकी जान लेते हैं कि आपको क्या पढ़ना होगा, क्या आपको यहाँ पर एग्जाम पैटर्न आपका रहने वाला है, क्योंकि एडमिट कार्ड तो सभी के आएंगे लेकिन आपको वहाँ पर लेना है सिलेक्शन। आपको सिलेक्शन से मतलब है, एडमिट कार्ड तो आपका आता रहेगा। चलिए फ्रेंड्स, आप इसकी देखिए आपके एग्जाम पैटर्न के बारे में एक बार नोटिफिकेशन में रीड आउट कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको जानकारी कंप्लीट यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो बस आपको मैं यही सजेस्ट करना चाहूँगा कि आपको अपनी ईमेल आईडी को बार बार चेकआउट करते रहना होगा। देखिए फ्रेंड्स, अभी मैं आपको यहाँ पर लेकर आ चुका हूँ। जैसा कि आप सभी ने देखा होगा, ये आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन था जो आप सभी ने रीड आउट किया होगा जब आपने एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप किया होगा। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा इस यहाँ पर जो आपकी सबसे पहले जो यहाँ पर आपको बात बताई गई है, the selection will be made strictly on the basis of merit. यहाँ पर कई भाइयों के कमेंट आ रहे थे कि भाई यहाँ पर क्या जो एडमिट कार्ड है वो परसेंटेज बेस पर आए रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर बता दिया कि मेरिट बेस, यहाँ पर आपका मेरिट बेस आपको दिखा दिया गया है, तो इसलिए बहुत सारे भाइयों के यहाँ पर कमेंट आ रहे थे। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूँगा ये आपके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बताया गया है। यहाँ पर आपको एडमिट कार्ड को लेकर नहीं बताया गया है कि आपके एडमिट कार्ड भी परसेंटेज पर आने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि आपका एक और डाउट रहा होगा कि भाई यहाँ पर क्या परसेंटेज पर एडमिट कार्ड आ रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अभी मैं आपको बताना चाहूँगा ऐसा मैं कुछ भी आपको क्लियर नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि अभी अधिक भाइयों के यहाँ पर एडमिट कार्ड जो नहीं जारी किए गए हैं। देखिए, मैं आपको एक ही बात यहाँ पर बताना चाहूँगा, यदि अधिक फॉर्म फिलअप यहाँ पर किए गए होंगे, यदि फॉर्म दस हज़ार से ज़्यादा आपके फॉर्म फिल कर चुके होंगे आप सभी, तो आपके यहाँ पर जो एडमिट कार्ड है वो परसेंटेज बेस पर आएंगे। यदि आपके कम यहाँ पर फॉर्म फिलअप किए गए होंगे तो आपके यहाँ पर एडमिट कार्ड है जो परसेंटेज बेस पर नहीं आने वाले हैं। चलिए फ्रेंड्स, आपकी ये जानकारी भी अब आपको मैंने दे दिया कि आपके जो परसेंटेज बेस और ये अभी कोई भी मैं आपको नहीं बता सकता हूँ, मैं कि आपको अभी कोई भी यूट्यूबर नहीं बता सकता है। चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपके मैं इसके सिलेबस के बारे में जानकारी देना चाहूँगा, उसके बाद आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा पर general intelligence and reasoning. Friends, ये आपकी रीजनिंग होती है, आपको रीजनिंग की कोई भी बुक आपको परचेज कर लेनी है। आपको ये भी बुक के बारे में बताने वाला हूँ, आपको ज़्यादा टेंशन लेने की कोई भी आवश्यकता नहीं है।
जैसे कि आपको 25 क्वेश्चन 25 मार्क के देखने को मिलने वाले हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपके पास टाइम है अभी आप वन मंथ का समझ सकते हो, वैसे आपके पास टाइम अभी 25 दिन का ही है, लेकिन आपके पास अभी 30 दिन का आपके पास टाइम है। यदि आप 10 दिन भी अपनी रीजनिंग को पढ़ लेते हो तो मैं आपको बता रहा हूँ इसमें 25 में से आप 20 क्वेश्चन यहाँ पर अनिवार्य बिल्कुल करेक्ट करके आने वाले हो। तो फ्रेंड्स, आपको रीजनिंग को लेकर तो ज़्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। इसके अलावा फ्रेंड्स बात करेंगे आपके जनरल अवेयरनेस। जनरल अवेयरनेस में फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगा आपकी जीके और करंट अफेयर्स दो सब्जेक्ट आपके होते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसमें करंट अफेयर्स के बहुत कम क्वेश्चन आते हैं। मैं सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा आपकी हिस्ट्री, पॉलिटी, ब्रांड एम्बेसडर, युद्ध अभ्यास, इनसे बहुत ज़्यादा ही नहीं आपकी जो स्टैटिक जीके होती है उससे आपके बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। जिसके फ्रेंड्स आपको 50 क्वेश्चन यहाँ पर 50 मार्क के देखने को मिलने वाले हैं। तो फ्रेंड्स मैं आप सभी को बताना सजेस्ट करना चाहूँगा कि आप सबसे ज़्यादा स्टैटिक जीके पर फोकस करें। स्टैटिक जीके का मेरा मतलब है कि आपको पॉलिटी पर फोकस करना है, आपको अपने दिवस पर फोकस करना है, ब्रांड एम्बेसडर पर कौन फोकस करना, कौन क्या है, और जितने भी आपके युद्ध अभ्यास होते हैं आपके देश विदेश में, उन युद्ध अभ्यास को भी आपको पढ़ लेना होगा। इसके अलावा फ्रेंड्स बात करेंगे आपको आपकी इंग्लिश को लेकर। देखिए इंग्लिश को लेकर मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए सबसे पहले मैं आपको इंग्लिश को लेकर बताता हूँ। देखिए पचास क्वेश्चन यहाँ पर आपके पचास मार्क के रहने वाले हैं। देखिए फ्रेंड्स, यदि आप इंग्लिश की यदि आपके किसी भी यहाँ पर मैं आपको ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको एएससी को लेकर मैं बता रहा हूँ। देखिए आपको आपको अपने बुक सेलर पर जाना है, या मैंने आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी लिंक प्रोवाइड करा दिया है। आपको करतार की बुक आती है, आपकी करतार की बुक आती है, आपको करतार की बुक को खरीद लेना है। बहुत अच्छी आपकी बुक होती है। वैसे तो आपकी इंग्लिश के लिए आपकी लूसेंट की भी एक बुक आती है, लेकिन लूसेंट में आप ज़्यादा फंस जाओगे, उसमें बहुत ज़्यादा रूल हैं। तो आपको क्या करना है, आपको किसी भी टीचर की आवश्यकता नहीं रहने वाली। यदि आप सौ रुपये की एक करतार की बुक परचेज कर लेते हो, आपको ASC Centre के लिए नहीं, आपका कोई भी यहाँ पर आपका एग्जाम आपका रहने वाले हो, सभी को आप क्वालिफाई कर जाओगे। आपकी सौ रुपये की बुक है, बहुत पतली बुक है, आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, कमेंट बॉक्स में दे दिया, आप वहाँ से उस बुक को परचेज कर सकते हो और आपको इंग्लिश को ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा फ्रेंड्स बात करेंगे न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड को लेकर, तो न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड के आपके 25 क्वेश्चन 25 मार्क के देखने को मिलने वाले हैं। बहुत भाई बहनों का यहाँ पर डाउट रहता है कि भाई न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड क्या होता है। तो फ्रेंड्स ये आपका कुछ नहीं होता, जो आपकी टेंथ की आपकी नाइन्थ और टेंथ में आपने जो मैथमेटिक पढ़ी है उसी को यहाँ पर न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड कहते हैं। फ्रेंड्स आपके टोटल यहाँ पर आपको 120 मिनट दो घंटे का टाइम मिलने वाला है। आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपको यहाँ पर जो एग्जाम वो कंडक्ट कराया जाएगा, आपको यहाँ पर रिटन एग्जाम कंडक्ट करवाया जाने वाला है। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी देखने को मिलेगी। आपकी वन बाई फोर यानी वन बाई फोर का मतलब होता है जीरो पॉइंट पच्चीस की आपको यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग देखने को मिलने वाली है। यदि फ्रेंड्स इसका मतलब होता है यदि आप चार क्वेश्चन गलत कर देते हो तो आपका एक सही क्वेश्चन भी गलत हो जाता है। अब चलिए फ्रेंड्स और भी आप यहाँ पर देखिए सिलेबस के बारे में डिटेल में आप यहाँ पर जानकारी ले सकते हो। देखिए आपको यहाँ पर रीजनिंग के बारे में डिटेल में बता दिया गया कि कौन कौन से आपको टॉपिक पढ़ने होंगे, जनरल अवेयरनेस में आपको कौन कौन से यहाँ पर आपको टॉपिक पढ़ने होंगे, जैसे कि फ्रेंड्स आपको खेल से संबंधित पढ़ने, हिस्ट्री से संबंधित पढ़ने, कल्चर के संबंधित यानी जो आपका आपको जियोग्राफी यानी भूगोल से संबंधित, इकोनॉमिक्स, आपकी पॉलिटी, ये आपकी जो पॉलिटी है बहुत महत्वपूर्ण रखती है। ये आपकी साइंटिफिक रिसर्च यानी जो भी आपके वैज्ञानिकों के रिसर्च हैं उनको आपको पढ़ लेना होगा। लेकिन फ्रेंड्स मैं आपको एक ही बात बताना चाहूँगा कि आपको भारत और भारत के पड़ोसी देश के बारे में पढ़ लेना है, बट आपको सबसे ज़्यादा फोकस स्टैटिक जीके पर ही करना होगा। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको बताना चाहूँगा ये आपकी इंग्लिश की बुक रहने वाली है। इंग्लिश में देखिए आप, आपको यहाँ पर करतार की बुक को लेकर आपको पढ़ लेना होगा। देखिए करतार की बुक आपकी बहुत बेस्ट बुक है फ्रेंड्स, आपको कोई टेंशन लेने की ज़्यादा जरूरत नहीं होगी यदि आप उसको पढ़ लेते हो और आपके पास कोई बुक है तो आप उसमें ज़्यादा इंटरेस्ट भी ना लें, क्योंकि आपने पहले से वो बुक पढ़ रखी होगी। जो आपके पास बुक है आप उसको भी पढ़ सकते हो। इसके अलावा फ्रेंड्स आप न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड के लिए कोई भी बुक यहाँ पर परचेज कर सकते हो, बट मैं आपको बताना चाहूँगा आप सभी के लिए ASC सेंटर यदि आप बुक ही खरीदना चाहते हो, आपके पास कोई भी बुक नहीं है, तो मैंने आपको एक स्पेशल बुक का लिंक जो आपकी स्पेशल ASC सेंटर के लिए आपके लिए बनी हुई है, केवल ASC सेंटर वाले विद्यार्थी उसको पढ़ सकते हैं, उसका लिंक मैंने आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी जगह पर दे दिया है। आप उस बुक को खरीदना चाहो तो खरीद सकते हो, वरना आपके पास कोई ऑलरेडी बुक है तो आप उसको भी यहाँ पर खरीद सकते हो, नहीं आपके पास कोई ऑलरेडी बुक है उसको भी पढ़ सकते हो, उसको भी खरीद सकते हो। बट मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा कि अभी आपको कोई भी नई बुक यहाँ पर नहीं खरीदनी होगी, आपकी ओल्ड बुकों से ही आपको सबसे ज़्यादा आपको प्रैक्टिस पर अपने ध्यान देना होगा कि आपने जो पहले चीज़ पढ़ी हुई है उसी की आप प्रैक्टिस करें। अब चलिए फ्रेंड्स आपको मैंने पूरी यहाँ पर जानकारी दे दी, अभी आपका कोई डाउट नहीं बचा रहा होगा। आपको व्हाट्सएप ग्रुप से ज़रूर जुड़ जाना है, जुड़ा नहीं है तो आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में आपको कई मैंने लिंक प्रोवाइड करा दिए हैं, आप जिस भी लिंक का वहाँ पर लाभ लेना चाहें उस लिंक का ले सकते हो।
इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार, मुझे नहीं पता, मुझे दो मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। इतना झिला मैं कभी नहीं होऊंगा अपनी पूरी जिंदगी में जितना इसमें झिला हूं, मुझे चाहिए ही चाहिए, तो लाइक मारो। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय।